Hello guys, I hope you like my videos, if you like my videos, please like, share and subscribe our channel. आज हम लोग class 12 business studies chapter 7, directing का एक important topic, जो आपकी तरफ से बहुत बार मांगा गया, barriers to communication, और कैसे इन barriers को remove करा जा सकता है, क्या धान दिया जाए ताकि communication effective हो जाए, उसके बारे में आज हम discuss करेंगे, तो देखते हैं कौन-कौन से barriers है, तो basic जो है, चार categories जो है, subhead बनाए गए है, और उसके अंदर जो है, और subhead है explanation के लिए, तो सबसे पहला barrier पढ़ते हैं, semantic barrier, तो आपके पास चार तरिके के barrier है, जिसमें सबसे पहला barrier है, semantic barrier, नाम से बड़ा unclear सा है, क्योंकि बहुत technical सा word है, semantic barrier, लेकिन इसको आप दूसरे नाम से याद रखते है, linguistic barrier, और linguistic जो है वो word, language से related लग रहा है, यहां language में problem होगी, words में problem होगी, translation में problem होगी, इस तरीके की जो communication, ineffectiveness आई, तो वो क्या कहलाएगी, आपके पास semantic barriers, तो basically barrier का मतलब होता क्या है, barrier का मतलब होता है, communication को ineffective बनाने वाला कोई भी, कोई भी problem, ठीके, जैसे for example, आप किसी से बात कर रहे हैं फोन पर, और पीछे बहुत disturbance है, तो जो आप बोलना चाह रहे हैं, उसमें से 50% बात सुनने वाले को समझ में आई, और 50% बात उसने अपने आप बना ली, तो जो communication आप करना चाहते थे, वो communication ineffective है, क्योंकि जो आप बोलना चाहते थे, समझाना चाहते थे, वो exactly उसने understand नहीं करी, communication effective कब होती है, जब मैं जो समझाना चाहती हूँ, आपको वही समझ में आए, आपकी interpretation वही जाए, जहां मैं आपको clear करना चाहती हूँ, मैं आपको कुछ और बोल रही हूँ, आप कुछ और clear कर ले, महाँ पर communication क्या हो जाती है, ineffective हो जाती है, for example, एक property dealer है, उसको एक कहता है कि मुझे आपकी जो property पंजाबी बाग में है, वो purchase करनी है, अब देखें, पंजाबी बाग में उसकी 3-4 properties है, अब क्या हुआ, कि जो A है, उसके prospect से property, for example, D property को purchase करना चाहता था, और जो property dealer है, उसको वो property लगी, जो यह पहले देखके गया था, तो दोनों की unclarified जो assumptions है, दोनों ने अपने आप जो बना लिया, यहाँ पर जो communication है, वो क्या है एक example, ineffectiveness का, तो बहुत जरूरी होता है कि communication effective हो, और अगर communication effective नहीं होती, तो वो हर चीज, जो communication को effective ना होने में role play करती है, वो बन जाती है, उसके लिए barriers, तो उनी में से हम कुछ दिक्कतों को, कुछ problems को discuss करेंगे with the head, तो first is semantic barrier, जो जो हम कहते है, linguistic barrier, and that is related to the language, right, encoding and decoding of message से relate करता है, what is encoding and decoding, encoding का मतलब होता है, जब आप message बना रहे हैं, जब message लिख रहे हैं, तो उसमें, अगर आप से कोई गलती हो जाती है, तो वो भी incomplete हो जाए रहे हैं, और अगर आप उसे translate कर रहे हैं, यानि जब आप उससे मतलब निकाल रहे हैं, यानि आप उसे समझने की कोशच करेंगे, अगर आप गलत interpret करेंगे, यानि गलत उसकी explanation निकालेंगे, गलत व्याख्या करेंगे, तो ऐसे केस में भी communication क्या हो जाएगी, ineffective हो जाएगी, तो this problem या this barrier is related to encoding and decoding of the message, क्योंकि हर इंसान एक word को different meaning से समझ सकता है, यानि एक ही शब्द के अलग-अलग meaning, एक ही sentence के अलग-अलग meaning, different people दुआरा different लगाये जाते हैं, और वहीं पर communication के ineffective होने का एक कारण बन जाएगा, जिसे हम linguistic barrier कह सकते हैं, तो सबसे पहला है उसके अंदर हमारे पास badly express message, यानि जो आपका message है वो ही बहुत hot-pots लिखा गया है, या बहुत short cuts का इस्तमाल करा गया है, यानि जो उसका expressive way है, वो ही incomplete है, आपने कोई message लिखा और बहुत short में लिख दिया, उनका मतलब भी नहीं समझेगा जैसे आजकल के message में आपने ये लिख दिया, अब इसका मतलब भूत भी है और बहुत भी है, तो क्या होता है कि आपने अगर अपने message को clear नहीं लिखा, badly express है, तो ऐसे case में समझने वाला उसे clearly नहीं समझेगा, For example, हम ले सकते है, send goods soon, For example, एक business man ने एक party को कहा supplier को, कि आप माल भेज दीजिये, soon, अब यह soon का मतलब कुछ भी हो सकता है, जो party order कर रही है, वो चाहरी है कि आज ही माल आ जाए, और इस party, जो जिस party को order किया गया था supplier को, उसने ये माल लिया, कि soon का मतलब है, 2-3 दिन के अंगर करते हैं, तो this is what badly express message, right, first thing, second is, symbol with different meaning, यहाँ पर, books के अगर आप बात करेंगे, तो हम word with different meaning लिख रहा है, लेकिन यहाँ पर, जो alphabet है, वो है, symbol with different meaning, तो इसका अगर मैं example आपको बोलू, तो अगर आप ये thumb देखेंगे, तो इस thumb का क्या मतलब होता है, इस thumb, यानि इस symbol कि अगर आप message में देखेंगे, तो दो मतलब है, एक तो भाई ठेंगा दिखा रहे हैं आपको, और दूसरा क्या है, कि all the best, तो this is the symbol with different meaning, right, तो आपके पासे से बहुत सारे symbol होते हैं, जिसमें आप अपने साब से अलग-लग मतलब लगा सकते हैं, अब आप देखेंगे कि नमसकार, ऐसा एक symbol होता है, अगर आप WhatsApp messages में देखेंगे, तो वहाँ पर कई बार होता है, भाई, चुप उजा, बस कर, और एक बार आप किसी चीज़ को greet करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं, नमसकार के लिए आप उसको इस्तमाल कर सकते हैं, तो कहने का मतलब क्या है, एक ह symbol है, बट उसके क्या-क्या मतलब लगाए जाएंगे, different, तो आप मुझे बताइए, जो मैं बोलना चाहती हूँ, सामने वाले ने उससे different meaning निकाला की नहीं निकाला, और अगर ऐसा किया, तो जो मैं समझाना चाहती कि उसने नहीं समझा, और communication क्या हो गई, ineffective, और इसी वज़ principle का मतलब आपके school के principle भी, और एक principle का मतलब सिधानत होते हैं, तो this is the confusion, जो आप जब word लिखते हैं, तो आपको बहुत जादा ध्यान रखने की जरूरत है, और हमारे पास इसके अंदर आता है faulty translation, faulty translation means जिसको भी आपने, जैसे for example, अगर मुझे थोड़ी बहुत French आती है, तो मेरे किसी friend को एक letter आता है, official letter आता है, और वो मुझे कहता है कि आप एक काम करिये, please मुझे ना ये जो French में लिखाय से translate कर दीजे, तो मुझे टूटी-फूटी French आती है, मुझे बहुत अच्छे से French नहीं आती है, तो मैंने क्या किया, अपने हिसाब से उसको translate कर दी है, याने जो translator है, वो ही गलत मलत बता दे, या गलत चीजे निकाल दे, उसका conclusion गलत निकाल दे, तो ऐसे case में भी communication क्या हो जाएगी, ineffective हो जाएगी, right, तो सबसे पहले हमने discuss करा इसके अंदर, badly expressed message, याने message को सही तरीके से express करना बहुत ज़रूरी है, symbol with different meaning, एक ही symbol के अलग- को कहता है, take care of goods, now, यहाँ पर जो भी manager है, या जो superior है, उसका मतलब यह है, कि तुम उसकी quality का ध्यान रखो, कि quality अच्छी होनी चाहिए, माल को ध्यान रखो, कि माल सही बनना चाहिए, जबकि वरकर ऐसा समझ रहा है, कि उस माल की safety के बार में boss कह रहा है, तो this is what unclarified assumptions, याने आपको clear नहीं करा गए, कि take care का मतलब यहाँ पर क्या है, अब जैसे for example, एक और example है, कि manager ने एक foreign guest आये थे, उन्होंने अपने assistant को बोला, take care of the guest, तो यहाँ पर उनका मतलब सिर्फ यह था, कि उन्हें नीचे सिर्फ cab web करा दो, ताकि वो airport तक चले जाए, अब वो जो आपका जो subordinate house को लगा कि नहीं भई उनको lunch बंच करा के अच्छे से उनको पूरा airport पर छोड़के सब कुछ करकर आना है, और बाद में जो भी खर्चा होगा, मुझे boss दे देंगे, तो यहाँ पर क्या problem हुई, फिर जब वो boss से आके कहता है, कि sir मैंने उनको lunch भी 11 कराया, अब आप मुझे जो है यह payment जो है आप दे दीजेगा, आपने गाता कि उसका पूरा ध्यान रखना, मैंने उसे बहुत अच्छी cab करवाई है, luxury car करवाई है, और मैंने उसे बहुत अच्छी restaurant में खानवाना खिलाया, उसके बाद मैं उसे personally drop करके आया, तो sir आप मुझे अभी इसकी payment दीजेगा, तो यहाँ पर क्या हुआ, अब दोनों में जगडा चलेगा, मैंने मेरा मतलब तो यह नहीं था, मेरा मतलब तो सरफ यह था कि तुम नीचे तक उसे drop कर दो और taxi लेके दे दो उसको normal सी, पर तुमने कुछ औरी समझ लिया, तो this is what unclarified assumptions, जो problem create करती है, उसके बा पेबल, बिल पेबल, बिल रिसेवबल, तो यह word उनके लिए क्या है, टेक्निकल है, यानि जो person जस फिल्ड में होता है, उसे अपनी फिल्ड के बारे में वो word clear होते है, लिकिन जब आप एक layman के लिए, एक normal person के लिए कोई message type करते हैं, तो आपके word उसकी education के हिसाब से ही होन चाहिए, टेक्निकल नहीं होने चाहिए, अब डॉक्टर अगर हमें कोई बिमारी लिख देता, तो हमें समझ में नहीं आता भाई, यह क्या बोल रहा है, तो हमें उसकी explanation उसे से लेनी पड़ती है, कि इस बिमारी का क्या मतलब है, या यह जो आप दबाई दे रहे हो, उसके कोई meaning नहीं समझ में आते हैं, pronunciation भी नहीं करने आती है, तो this is what technical word हो जाते हैं हमारे ले, लेकिन doctors के भीश में वो क्या है, या medical वाले जो होते हैं, उनके लिए वो क्या है, वो normal word है, तो technical jargon को avoid करना चाहिए, यानि ऐसे difficult word जो आपकी समझ के अंदर है, लेकिन सामने वाले की समझ में होंगे या नहीं होंगे, उसकी कोई surety नहीं है, तो जिससे उसको message unclear हो जाएगा, तो ऐसे technical words का इस्तमाल नहीं करना चाहिए, अब for example, मैं आपको यही की समझा रही हूँ, technical jargon, और मैं इसे बड़े difficult word में समझाना शुरू कर दूँ, और technical language लेना शुरू कर दूँ rather than simple चीज में समझा दूँ कि भाई, technical का मतलब होता है, complex word लेना, जो आपकी समझ में तो आते हैं, मेरी समझ में नहीं आते हैं, तो technical jargon को समझाने के लिए, मुझे simple language का इस्तवाल करना है, rather than मैं फिर से technical language को इस्तवाल करूँ, तो अगर आपको message को clear करना है, तो आपको technical jargon को avoid करना चाहिए, last है आपके पास semantic barriers के अंदर, body language and gesture decoding, देखिए सबसे important क्या होता है, कि जब आप किसी को कोई communication कर रहे होते हैं, कोई message convey कर रहे होते हैं, और आपकी body जो है, आपकी communication के reverse में जा रही होती है, तो सुनने वाले का जो interest होता है, वो खतम हो जाता है, क्योंकि साफ साफ लगता है, कि तुम जो भी बोल रहे हो, उसमें सचाई की कमी है, ऐसा होता है ना, जब आप किसी person को कह रहे हो, कोई कह रहे है कि मैं आपसे बहुत हमदर्दी रखता हूं, ये है, वो है, लेकिन उसके हाव आपसे कही नजर नहीं आ रहा है, कि वो आपसे रोल होना चाहिए, किस तरही की कम्यूनिकेशन है, तो दिस इस सीमेंटिक बारियर, फिर्स बैड्ली एक्स्प्रेस मेंसेज, सेकिंड आपके पास है, सिंबल विद रिफरेंड मीनिंग, फॉल्टी ट्रांसलेशन, अन्फ्लैरिफाइट असंप्शन, टेक्निकल जार्जन, बॉडी लांग्वेज, अन्जेस्चर, डिकोडिंग, आपको यह समझ में आए हो, सेकिंड आपके पास है, साइकलोजिकल बारियर, देखो साइकलोजिकल से क्लियर होता है, मेंटल बारियर हैं यह, हमारी इमोशनल बारियर हैं जो हमारी कम्यूनिकेशन को effective नहीं होने देत अगर आप बहुत ही दुखी हैं, stressed हैं और बहुत आपको कोई बहुत ही important project के बारे में discuss कर रहा है, तो क्या आप बताइए, क्या आप उसे ध्यान से समझ पाएंगे, जो वो समझाना चाहते हैं कि आप सुन पाएंगे नहीं, तो यहाँ पर communication क्या हो गए, ineffective, and barrier का नाम क्या ह नहीं हो पारे महाँ पर हमारे, हम stressed हैं, या फिर हम किसी person से बहुत गुसे में हैं, और सामने वाला person कोई बात कर रहा है, तो भी हम उसकी बात को सुनना परसंद नहीं करेंगे, या सुनेंगे तो ignore जादा करेंगे, तो यह जो emotions हैं, इन पर control नहीं करा जा सकता, और इसी mind, जो है, वो stable है, आप सुनने की condition में है, तो तो आप communication को effective बना सकती है, और अगर आपका दमाग हर चीज को रोक रहा है, आप सुन रहे हैं, आप class में बैठी हैं, लेकिन आपका ध्यान जो है, घर में लगा हुआ है, घर में वो problem है, यह problem है, तो ऐसे case में class में क्या हो रहा कि आप concentrate ही नहीं कर रहे हैं, जो आपको बताया जा रहा है, तो आप उस पर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, तो भी communication क्या हो जाएगी, ineffective, generally जो students होते हैं, वो complain करते हैं, कि teacher अच्छा नहीं है, तो देखी एक normal सी बात है, कि वहीं teacher, 50 बच्चों को पढ़ा रहा है, जिसमें से अगर 10 बच्चे score कर रहे हैं, 40 नहीं कर रहे हैं, तो किसी को अलग से नहीं पढ़ाया गया, problem क्या होती है, जब कहते हैं, चार बच्चे हमें तो teacher का बहुत अच्छा समझ में आया है, problem यहीं है dear, और भी problem हो सकती है, लेकिन कहीं न कहीं यह problem होती है, कि कुछ students क्या करते है concentration की कमी रहती है, उनकी attention की कमी रहती है, एक तो उनके मन में यह prospect होता है, कि हमें समझ आएगा ही नहीं, यह भी problem होती है, maths तो हमसे होगी ही नहीं, यह तो हमें parents से जबरदस्ती दिला दी, हमारे बस्ता तो है ही नहीं, तो lack of attention किसी भी वज़े से हो सकती है, आप stressed है, या फ श्वास नहीं करते हैं, तो ऐसे case में भी आपकी communication कभी effective नहीं हो सकती, आपको लगता है जो बोलेगा, जूट बोलेगा, या फिर यह बोलेगा तो अपने फायदे के लिए बोलेगा, manipulative language बोलेगा, ठीक है, अपना फायदा, यह तो नेताओं की तरह है, यह तो कुछ भी अ पूरे तरीके से अपने पास सुनने के लिए, कहीं ना कहीं, मजबूर करेगा कि आप उसकी बात को पूरे तरीके से ना सुने, तो distrust is also a factor, जो barrier बन सकता है communication में, उसके बात, C है आपके passes के अंदर, premature evaluation, premature evaluation क्या होता है, कि बिना किसी logical deductions करे, बिना logical तरीके का इस्तमाल करे आप पहले से judgment बना लेते हो कि यहां तो यही होने वाला है भाई, इससे तो यही result करने वाला है, और कुछ नहीं होने वाला, तो जो judgment आपने बना ली है, वो आपकी communication को क्या बनाएगी, ineffective, जैसे for example, कि generally organization में meeting होती है, और उस meeting के अंदर क्या करा जाता है, कि जो managers होती है, व अब फिर से यह meeting होती है, और इस meeting में workers को बिलाया जाता है, तो उनके दिमाग में यह premature evaluation है, कि sir देखिए, हमारे लिए तो कुछ है ने इस meeting में, यह जो manager है, यह अपनी ही वावाही करेंगे, और हमें तालिया बजानी है, और उसके बाद जो खाने को मिलेगा, खाना है, बॉस क्योंकि वो premature evaluation करके बैठे थे, judgment लेकर बैठे थे, कि ऐसा कुछ नी होने वाला, तो उन्होंने वो plan ढंक से नहीं सुना, right, तो communication के ineffective होने के पीछे premature evaluation होते हैं, generally क्या करते हैं, किसी के face या किसी के body structure को देखकर उसके बारे में judgment बना लेते हैं, कि यह बहुत introvert होगा, यह बहुत गुस्से वाली होगी, यह बहुत ही अच्छी होगी, और ऐसा judgment आपका बहुत बार, इंसानों को लेकर क्या निकलता है, गलक निकलता है, तो जो premature evaluation है, वो आपकी communication को क्या बनाती है, ineffective, उसके बाद इसके अंदर चौथा point है, loss by transmission and poor retention, देखिए, normal सी बात है कि अगर आज मैं आपको यह topic समझा रही है, ठीक है, तो मैं अपना effort अगर मान लो, 90% लगा रही हूँ कि आपको यह topic समझाया जाए, आप उसको सुनेंगे, तो आपने उसमें से समझा, for example, 80%, right, उस 80% में से जब आप किसी और को समझाने लगे, क्योंकि आप एक तोते transmission process में ह हो जाता है, जैसे कर, for example, A ने कहा कि B को आप ही inform कर दीजेगा, right, अब A ने मान लेते हैं, 20 बातें बोली हैं, लेकिन B जो है, इस transmission के दौरान, क्या कहते हैं, 20 बातें इसको बताई गई, लेकिन B इन सभी बातों को retain नहीं कर सकता, B ने जब C को यह transmit करी, तो उनमें से करते वक्त, information lost होती है, और retention, जो है, यानि आपकी जो याद रखने की power है, आप सब चीजों को याद नहीं रख सकते हैं, यह उसी वज़े से होता है, तो this is your second barrier, that is psychological barrier, या emotional barrier, जिसमें आपके पास है lack of attention, distrust, premature evaluation, and loss by transmission, and poor retention, इसके बाद third barrier है, हमारे पास organizational barrier, which is very important, organizational barrier में आप यह देखेंगे कि organization का जो structure होता है, जो rules and regulations होते हैं, उनकी वज़े से भी कई बार, superior और subordinate के बीच में, जो communication की effectiveness दिखनी चाहिए, वो नहीं दिखती, तो वो कौन-कौन से कारण है, जो organizational barriers बनते हैं, first है, organizational की policy, तो देखे, organization की policy, centralization follow करने की है, या decentralization follow करने की है, या decentralization follow कर बहुत जादा होगी, तो कि centralized का मतलब भी होता है, कि पूरी जो decision making power है, वो एक ही परसन के हाथ में चली जाती है, फिर आपके पास rules and regulation, जो rigid rules and regulations होते हैं, कि आपने ऐसे ही करना है, ऐसे नहीं करना, बहुत जादा restrictions हैं, तो वहाँ पर भी communication ineffective होते हैं, एक छोटा से example देती कि किसी-किसी घर में ऐसा होता है, कि जो parents होते हैं, वो बच्चों के लिए बहुत strict होते हैं, कि आपने इसी time खाना खाना है, आपने इसी time पढ़ाई करनी है, आप इतने time कर phone देखेंगे, इतने rules and regulations के बीच, अगर बच्चों के पास कोई information है, वो कोई बातचीत अपने parents के share करना चाते हैं, तो वो डर के मारे इन rigid rules and regulations में अपनी बात को communicate नहीं कर पाते हैं, तो थोड़ी बहुत flexibility organization में होनी चाहिए, बहुत जादा rigidity communication को definitely hamper करती है, उसके बाद अगर हम बात करें complex organization की, तो आपने पढ़ा है कि tall structure भी होता है, और जितना जादा आपका structure tall होता जा जैसे for example, आपके पास ये board of directors है, board of directors के नीचे MD है, इनके नीचे आपके पास team department है, फिर इनके नीचे भी दो-दो लोग हैं आपके पास, फिर यहाँ पर आपके पास और, तो यह जो structure है, यह आपके पास बहुत complex होता जा रहा है और यहां communication में delays भी आपको बहुत जादा द लेकने को मिलेंगे, तो यहाँ पर भी communication क्या हो जाएगी, ineffective हो जाएगी, उसके बाद fourth point है, organizational facilities, अगर organization में communication को लेकर facilities हैं ही नहीं, two-way communication की facilities हैं ही नहीं, तो वो communication को hamper करती है, अब किसी-किसी organization में देखेंगे suggestion boxes लगे होते हैं, complaint boxes लगे होते हैं, bank में आप देख सकते हैं, complaint boxes आपको देखने को मिल जाते हैं, तो basically वो क्या है, वो organization में एक facility दी जा रही है, कि आप अपनी बात को हमारे तक क्या कर सकते हैं, communicate कर सकते हैं, अपनी problems, अपनी grievances जो हैं, हमारे साथ क्या कर सकते हैं, share कर सकते हैं, और जिन organization में इस तरीके के suggestion box, complaint box नहीं होते, वहाँ पर workers या जो subordinates हैं, वो अपनी बात को अपने तक ही रह जाती हैं, और जिस वज़े से dissatisfaction create होता है उनके बीच में, और dissatisfaction lead करता है, indiscipline को, मतलब जब आप simple सी बात है, आपकी बात को सुना ना जाए, तो आप में एक नाराज़गी बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, तो एक तरीके से discontent, जो कह सकते हो, दुख जो है लोगों में बढ़ता जाता है, और वो दुख नफरत में बदल जाता है, और वो नफरत जो है, वो crime में बदल जाती है, चाहे वो किसी का murder है, या फिर कोई भी चीज होती है, मार पीट है, तो वो crime में बदल जाती है, तो इसके बाद हमारे पास फूर्थ टाइप की और लास्ट टाइप के बारियर है यह जो सेंडर होगा हमारे पास सेंडर यार रिसीवर की परसेप्शन कैसे है उसको लेकर बहुत इंपोर्टन रोल होता है क्या है क्मिनिकेशन का जिसे हम फर्स इसमें देखते हैं फियर ओफ चालेंज्ज तु एफॉर्टी सुपीरियर को कोई काम सबॉर्डिनेट को देना है अपने नीचे किसी परसन को देना है लिकिन उसे डर लगता है कि अगर मैं यह सब चीज़ें से सिखा दूं तो कहीं मेरी जगा ही ना ले ले तो वह उसे आधिय दूरी बात पताता है तो यहाँ पर कमिनिकेशन क्या है? Ineffective क्योंकि Incomplete Information, Incomplete Communication is also ineffective communication, right? तो यह जो fair है, जो डर है authority का कि मेरी जगा ना ले ले, वो कमिनिकेशन को क्या बनाता है? Ineffective. Second है, Lack of Confidence of Superior over Subordinate. या तो डर है कि वो मेरी जगा लेगा पहला point या आपको confidence ही नहीं है अपने subordinate पर कि वो ये काम सभाल सकता है तो आपने उसको ये communication करी ही नहीं ये बात पुरे तरीके से बताई ही नहीं कि तुम्हें ये ये काम करने है ठीक है तीसरा है lack of proper incentives अब जो ये तो हो गया आपका superior के point of view से या बात कर सकते हो दोनों point जो है वो subordinate के point of view से है ये subordinate के point of view से और ये आपके पास हो गए superior के point of view से subordinate को लगता है कि अगर मैं ये idea ये suggestion अपने boss को दूँगा मुझे नहीं लगता कि मुझे कोई praise मिलेगी या मेरी suggestion को welcome किया जाएगा बलकि मुझे लगता है कि मेरी इस चीज का incentive जो है वो मेरा manager ले लेगा या मेरा superior लेगा तो यहाँ पर उसको लगता है कि मुझे इससे कोई benefit तो होने वाला नहीं अगर मैं ये suggestion या ये problem organization में हो या घपला organization में हो रहा है यह मैं organization के superior को बता देता हूं या अपने superior को बता देता हूं तो अगर उसे लगता है कि मुझे को incentive मिलने वाला नहीं है मुझे को benefit तो होने वाला है नहीं तो ऐसे case में भी वो उसको communicate नहीं करेगा चौथा point भी superior के subordinate के point of view से ही है unwillingness to communicate क्या फिर उसे डर लगता है कि अगर मैं communicate करूंगा तो वो मेरे ही idea का benefit जो है अपने benefit के लिए कर लेगा rather than वो मुझे benefit करने के उसका benefit अपने prospect के लिए कर लेगा यानि अगर ये idea उसको पसंद भी आया तो वो मुझे उसका credit नहीं लेने देगा वो उसका credit ले लेगा तो इसी वजह से भी या अगर मैंने उसको ये suggestion दी या मैंने उसको ये complaint बताई तो वो मुझे ही fire कर देगा या मुझे डर है कि मैं जिसके against में complaint करने जा रहा हूं वो superior का कोई relative है या superior का favorable person है तो unwillingness to communicate कई reason से हो सकती है तो ये आपके पास में personal barrier तो ये चारो barrier हमने discuss करें semantic barrier that is linguistic barrier second psychological barrier जो state of mind से है emotion गुसा और क्या कहते है stressed हो गए या फिर आप बहुत जादा खुश है तो इन सभी चीज़ों में communication क्या होती है ineffective और तीसरा है हमारे पास organizational barrier इसमें organization की policy कैसी है rules and regulations कैसे है ये सक चीज communication point of view से इसके साथ हम ये भी topic cover कर रहे हैं इसके अंदर ठीक है हमने barriers तो पढ़ लिए लेकिन अब आपने problem तो बता दी अब आप हमें ये बताईए कि अगर हमें communication को effective बनाना है तो हम क्या करें तो सबसे पहला point बहुत ही अच्छा point है clarify the idea before communication ऐसा आपको कहा जाता है official communication को इस आप करना चाहते है जो communicate करना चाहते है first of all clarify the idea before communication तो ये बहुत जरूरी है कि अपने दिमाग में clear करिए कि आपने क्या बोलना है और वो सही होगा बोलना या नहीं second communicate according to the need of the receiver देखिए सामने वाले का educational level कैसा है उसका understanding level कैसा है उसको ध्यान में रखते हुए ही communicate करना तो ये होगे आपके पास एक second suggestion जो आपकी communication को क्या बना सकती है effective बना सकती है फिर तीसरा point है be aware of language tone and content बहुत जरूरी है कि आपकी language rude नहीं होनी चाहिए tone में rudeness नहीं होनी चाहिए ठीक है politeness होनी चाहिए content अच्छा होना चाहिए तो आपकी बात को यह आपकी जो बात है समझ में आएगी फिर जो सबसे important idea वो है be a good listener अगर आप दूसरों की बात अच्छे से सुनते हैं समझते हैं तो दूसरा भी आपकी बात को अच्छे से उतने ही importance देके सुनेगा जब उन्हें बता है कि यार जब मैं दुखी होता हूं मैं इसको अपनी बात बताता हूं तो तो ध्यान से सुनता नहीं तो इसके emotions को मैं क्यों share करूं तो be a good listener first अगर आप good listener है तो आपकी respect करी जाएगी और आपकी बात को भी उतने ही ध्यान से सुना जाएगा उसके बाद ensure proper feedback यह बहुत ज़रूरी होता है dear अब तो वीडियो में तो हमारे पास one way communication की होता है two way communication नही आपको बिताया था यह आप यह चीज क्लियर करिये आपको यह problem है तो आप हमें बताइए और कहीं ना कहीं बचे जो नोडिंग कर रहे होते हैं जो इंटरस्टो कर रहे होते हैं उससे clear हो जाता है कि वो हमें feedback दे रहे हैं वो हमें response कर रहे हैं तो proper feedback ज़रूर मिलना चाहिए और सबसे जरूरी चीज है follow up communication आपने जो भी बात बोली उसको follow up करना जरूरी है यापने क्या बोला एक पर दिमाग में जरूर सोच लेना चाहिए कि यार मैंने यह बात बोली कुछ गलत तो नहीं हो गया इसके अंगर उसके बात last है concerned other before communicating अगर आप कोई बहुत ही important issue बोलन से पहले आप अपने जो भी आपको लगता है कि आपकी बात को समझ सकते हैं उनसे consult जरूर करें I hope you like my videos thank you so much guys for your love and support keep supporting Viva Classes